क्लास 12 हिंदी काप्य खंड का सुमितन पंद का नौका विहार का तीसरा चंग है नौका से उठती चल हिनोर, हिर उठते नब के ओर छोर, विस्फारित नैनों से निस्चन, कुछ खोज रहे चल तारक दल, जो तिसकर नब का अंतस्थल, चिनके लग द्यूपूं को चंचल अंचल की ओंड किये अधिर्द, खिरती लहरें लुक्षिक पलपल, सामने सुब की छब यल्मन, पैरती परीसी जनमे कर, तो पहले कचों में हो ओजल, लहरों के भूबूर से जुबचुब, तस्वी का सस्विजित्रे को दिखलाता मुथा सार। यह तो पढ़ाया गया है, जिसके आगे और देखिए, हाँ, कुछ लोग यह कह रहे थे, कि जसनतर साथ का कोर्स में नहीं है, पढ़ा दिया गया है, हाँ, मुझे मालूम नहीं था, मैंने पढ़ा दिया, तो उसे आप ना समझेए, पढ़ा दिया तो कोई अपरात नहीं चौथा है, जब चपला पहुची बीच धार, शिप गया चांदनी का कगार, दो बाहूं से दूरस्त तीर, धारा काक्रिश को मल सरी, आलिंगन करने बोवदे, अत दूर शितिस पर मिटप माल, लगती भूले खासी अराल, अपलक नब नील नहीं विसा, मा के उरुपर सिस् जब चांदनी सोया अधार गामें एक जो उर्निल प्रवाग को कर प्रती, वा कौन बिहक क्या प्रिकर को उड़ता हरने निल बिरासो, छाला की को की को बिलो, कभी कहता है, नौका बिहार कर रहा है, नौका बिहार करते समय, नौकी स्तिक, क्या है, इसी की तरब, धारा की स्तिक कर लाया है, कहता है, जब पहुची चपला बीच धार छिप गया, चांदनी का करता है, नौका बिहार करते हुए, चपला माने नाओ, जब नाओ नदी के बीच धारा में पहुचती है, तो नदी के गंगा जी के दोनों किनारे छिप जाते हैं, और थात बीच धारा में नाव के पहुंचने से किनारे दिखाई देते नहीं है जब पहुंची चपला बीच धार चुप गया चाधनी का गगार जब नाव गंगाजी के बीच धारा में पहुंचती है तो चाधनी कित्रा चमंकने वाले गंगा जी के दोनों किनारे चुप जाते हैं दो पाहों से दूरस्ति धारा का किस्कोबन सरी चादरी की चमक जो किनारे से आ गए चुप जाती है दो पाहों से भुशति धारा का किस्कोबन सरी और जब दूरी की तरह सामने दूरर देखा जाता है तो गंगा जी की धारा होट पतली दिखाई नि ces लिए और दोनों किनारे उस दूरी पर तो пятьो जाओं की तरह गंगा जी के उस पतले दूबले पतले कोमल सरीर, थारा रुपली शरीर के दोनों किनारे, दो भावनों के पुझाओं के हातों के घुप में दिखाई देते हैं, आलिकिन करने को प्रणे led चितिज पर हैं, जहां पर धरती, आगास, पर हमें दिखाएं पर बिटक्मा प्रिच्छों की मालाएं लगती गुरू रेखा सियरा वह इतनी काली लगती है कि जैसे भौं की भैंकर रेखा जैसे भौं की आपके अपर भौं मता भौं के बाल काले काले होते हैं तो जैसे भौ के की रेखा कोती है काले काले जो भैंकर दिखाई देते हैं दूर से देखे पर शिद препर ब्रिच की मानाय जो दिखाई देते हैं काले पटि दिखाई देती है वह बिल्कुल जो है वो भॉं की रेखा कि तरहां भयान जबती है अपलक नब नील नहीं साथ अपलक आस्मान एक टक कि अपने नीले बड़े नेत्रों से देखता हुआ दिखाई दे रहा है मा के उपर सिष्पा समीब सोया धरा में ये और गंगा जी में जैसे मा के योदय पर जम्मा लेटी होती है छोटा बच्चा मा के सीने पर सोता है उसी तरह से गंगा मा के योदय पर छोटे बच्चे की मात्य पास में ही सोया धारा में एक द्यूप गंगा जी की धारा के बीच में एक टीला है इसे द्यूप का जाता द्यूप क्या है जो चारोत्रा पाने से घिरा हो जो भुभाग उसे द्यूप का जाता है तो गंगा जी की धारा में एक द्यूब एक छोटे बच्चे की भाति उसी तरह से सोया हुआ दिखाई देता है जैसे मा के सीदे पर छोटा बच्चा सोया हुआ दिखाई देता है उर्मिल प्रवार को कर्म दिख और जिस तरह से बच्चा मा के हिर्दर को सोया हुआ हमने हाथ को इधर ठेकता रहता है उसी तरह से गंगा जी की उर्मिल प्रवार उफंती हुई लहरे हैं अबर उस द्यूप में टक्रा करके वापस आती है प्रतीप में उन्टा उसमे टक्राती है और प्रटकर के पीछे आती है जैसे मच्चा अमना के सीने पर सोया हुआ अपने प्रत प्रत रहता रहता और खेरता रहता उसी तरह से अपने लहर में हातों को फेंगता हुआ लहरे गंगा जी के सीने में वादी हसता हुआ दिखाई दे रहा है पिर क्या है क्या वाद विकर को उड़ता हरने लीव्रा सोगा इतने में दिखाई देता यह पंच्छी कभी कहता हुआ वाद कौन सा पंच्छी है क्या विकर को कहीं वो व्यांको पंच्छी तो नहीं है उर्टा ने हरने लिख्विरा सोक कि वह अपने भीरा के अपने प्रिया के अपने पत्नी के भीरा सोक में को दूर करने के लिए वह गंगा जी के उपर उढ़ा है चकवा पच्छी चकवा पच्छी से कोग पच्छी कहा जाता है वह रात में अपनी पत्नी से बिछड़ जाता है रात में गातुर रहता है और सुबार फिर बिल जाता है अब तो कंपर्ची गंगा जी के जर्ल के अब धारा के उबड़ा है अपनी परच्छाही गंडें में आधा जर्में देखता है तो आई मेरी कोकी मेरे साथ ऐसा समझ लेता है व och और कौन है, वða कौन सा पच्चहै है क्या भी कह व किये वजिए कोव ऑपने विदा की स्रोब को दूर करने के लिए उड़ रहा है चहाया ची कोव्ध ko को भी को आगे देखे, कभी कहता है जब नाओ गंगा जी के भी धारा में पहुंचती है तो चाजनी के समान चमकने वाले दोर किनारे छिप जाते हैं दूर से गंगा जी की धारा बहुत पतली सी कोमल सरीर की भात दिखाई दे रही है और उसके दोरो किनारे तो भुजाओं की भात दूर से ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे वो किसी को आलिकर करने के लिए गले लगाने के लिए नदबर हो, हाथ फैराया हो, अत्यधिक दूरी पर, छिलिज पर, जहां पर धर्ती और आकास मिले भी दिखाई देते हैं, दिच्छों की मालाएं ऐसी लग रही हैं, जैसे आप के उपर भोंग की काली देखा, और भाँ भैंकर लगणा है, कंगा जी के धारा के बीच में एक छोटा सा द्यू जो जल से चाव तरब घिरा हुआ है, देखने में ऐसे लगता है, कि जैसे छोटा बच्चा अपने मा के इरदेंपर लेता हुआ, खेल रहा हो, उसी तरह से गंगा जी के धारा के बीच में, वह, प्रवा, वह, द्यू, सोया हुआ दिखाई दे रहा है, और गंगा जी की लाजे उस पर आकर टकरा करके वापस लगती है, जैसे बच्चा अपने मा के सीने पर सोया हुआ, हाथ पाव पटकर खेलता है, फिर कभी कहता है, वहा कौम सा पच्ची है, क्या कहीं हुआ ब्य विरा में अपने सोब को दूर करने के लिए गंगा जी के जर के ऊपर उड़ता हुआ, अपनी च्छाया को गंगा जी के जर में देखकर उसे अपनी कोकी समझ करके अपने विरा सोब को दूर कर रहा है, आगे देखें, पतवार गुमाय प्रतुनभार, नौका गुंती प्रीतदार, डांडों के चल कर तलपसार, भरकर मुपता पल फेरसपार, विकराती जल में तारहार, चादी के सापों सीरल मल, नास्ती रस्मियां जल में कल, लेखां उसे खिच तरसर, लहरों गिलतिकां में खिल, पतवार गुमाय प्रतुनभार, नाव गंगाजी में चल रही है, नाविक, पतवार गुमाता हुँ, पतवार गुमाता है, नाव अपने समान भार से हो करके विप्रीत दिशा की तरफ गुम जाती है, समान महारप गुवा नाविक करके उसे और वही से घुमा देता है, डांडों के चल करतर परसाद, जिनके एक जोर पर हथेली की तरह बना होता है, जो पानी को पीछे की तरह भेंगते हैं, और नाव का आगी की तरह जाती है, डांडों के चल करतर परसाद, तो नाविक के डंडे, जो हाथ भेला करके भरवर मुत्ता पल फेन सबाद, पानी को भेगते हैं, तो उससे जाग उत्पन होता है, और वो जाग मोदियों के दाने की तरह फेना बन करके दिखाए देता है, बिठराती जल में तार है, और वा जपनंगा जी के जल में बिखरती है, तो ऐसे लगती है, जैसे तार का बना होगा, कोई हार हो, जो जल में बिखर गया है, चादनी के सापों सिंग्रद मल्द, और वा जाग देखने में कैसे लगता है, जैसे चादनी का कोई साप हो, और बिलबिला रहो और किर्णे नास्ती हुई जल में चल रही है। रेखाओं से कि तरफ और वा बरी स्थरुता से तरफता से रेखा की मात्मुन गंगाजी में खिचती हुई और आगे कि पलब बरती हुई मिटती हुई चली जा रही है। लाहरों कि नत्काओं से किन सासो शुषकी वह जहां कैसे दिखाई दे रहे हैं जैसे लाहर भूपनी लता में साचो चंद्रमा खिरें कि और 1400 आरे जिल्मिर रहे हैं। हब जहाग बनता है उसमें चंध्रमा का प्रद्विम्ध और ताम का प्रद्विम्ध बनता है तो एईसे रिखता है कि जैसे लाध्यमिलाता में अनेक चंध्रमा और अनेक तारे खीले वी धिला प्रवा लगी से लेले सास्ता इतने में क्या है नदी का प्रवा कम हो जाता है गहराई कम हो जाती है नाविक लगी से थाख रगाता है और नाव आगे बढ़ती है हम बड़े घाट को सोचा और हम सबी दोग घाट की तरफ बड़ी प्रसंता प्यूबग बढ़ने लगेगे यह से देख लिए कभी सुमितान पंजी कहते है नाविक पतवार को समान भार से करके नाव को उपरी द रंडे की हथेदी को फैला करके पानी को भर करके पीजे की तरफ भेगता है तो मोती के फन की भाद जाग भेना बता है और वह नदी के जल में विखरता हुआ तार होकर के हार की माद दिकाई देता है देखने में ऐसे लगता है जैसे चांदनी का कोई चांद हो सांप हो और वहां नदी में तैर रहा हूँ और चंकमा की किरणे उसमें चर्ण करके छिल्मिला रही हूँ ऐसा ज्ञाग दिखाई देता है और फिर इसके बाद रेखा से खीच करके तरण और सर्ण भाव से वा नदी में छुपता जाता है लहनुकी लता में सौसो तारे और सौसो चंकमा चिल्मिला रहे हैं अर्था जितनी बूदे उतने चंकमा और तारे दिखाई दे रहे हैं और ऐसे कोछ फेना बनाकर जाग बनाकर जल्में प्हाइल गए हैं जैसे अने कुरकार के फूल खिले हो इतने में क्या होता है नदी का प्रवा कम दो जाता है नाविक लगीशे था लगाता है नदी के किनारे नाव आ जाती है और हम लोग घाज को तरक उत्सा खुर्वक आगे बढ़ जाते हैं आदुनिक शब्रे समस्त परमार्जित खड़ी बूली है सबसक्ति लक्ष्णा के किनारे धन्दवाल धन्दवाल होती है